Hello everybody, welcome to Mystic World 1111। ये आप लोगों की quick energy update है और हम देखेंगे कि आपके पर्सन की करंट फीलिंग्स और thoughts आपके लिए क्या हैं। सो, ये एक शॉर्ट रीडिंग होती है और सारे स्टार साइंस के लिए है और ये बिल्कुल timeless रीडिंग है। So let's start. आपके पर्सन की करंट फीलिंग्स और thoughts. सो, पहला कार्ड है हमारे पास फाइव ऑफ चैलिसेस, जो कि फाइव ऑफ कप्स है। फिर है हमारे पास four of swords. So maybe उनके घर में कोई बीमार है जिसे वो लुक आफ्टर कर रहे हैं और काफ़ी परेशान हैं। फिर है हमारे पास द एम्परर, और उन्हें लगता है कि ये सही डिसीजन है जो भी उन्होंने लिया है, जो भी उनका फोकस है, उनको लगता है कि वो सही डिसीजन है। The hermit. So right now आप दोनों एक साथ नहीं हैं। I definitely feel या तो less to no contact situation है या बिल्कुल सेपरेशन है, या आपके पर्सन इस वक्त आपको गोस्ट कर रहे हैं, वो खामोश हैं, वो आपसे कोई भी बात नहीं कर रहे हैं और वो इसलिए क्योंकि वो परेशान दिखाई दे रहे हैं, किसी चीज़ से वो डील कर रहे हैं इस प्रेजेंट टाइम में। एंड I also feel कि कोई लॉस महसूस कर रहे हैं। गॉड फॉरबिड हो सकता है कि किसी ने अपनी मदर को खोया है या फादर को और उन्हें वो बहुत ज़्यादा मिस कर रहे हैं, uh, बहुत ज़्यादा सैड हैं, बहुत सैड दिखाई दे रहे हैं आपके पर्सन, बहुत ज़्यादा लॉस्ट दिखाई दे रहे हैं इस प्रेजेंट टाइम में। फिर है हमारे पास स्ट्रेंथ, लेकिन ये एक बहुत स्ट्रॉन्ग इंसान भी हैं जिनके बारे में हम बात कर रहे हैं। Three of wands, it will take some time. I feel कि आपके पर्सन को थोड़ी स्पेस चाहिए इस प्रेजेंट टाइम में, आ, थोड़ा वो अकेला रहना चाहते हैं और वो बहुत जल्द इस हर्मिट मोड से बाहर आ जाएंगे। फिर है हमारे पास queen of chalices and next we have the sun. So bottom of the deck पर हमारे पास है ten of chalices, wow, ten of cups, यानी कि सो आपके पर्सन आपको एज अ फैमिली मटेरियल देखते हैं। They really love you, they really admire क्यों एडमायर यू। मुझे ये महसूस हो रहा है कि जैसे इस प्रेजेंट टाइम में वो आपसे बात नहीं कर रहे हैं, आ, बहुत ज़्यादा डिटैच्ड हैं, आ, अपनी ज़िंदगी के मामलात को देख रहे हैं, सैड हैं, बहुत ज़्यादा लो एनर्जी में हैं, बहुत लो महसूस करें, अकेला रहना चाहते हैं। मे बी उन्होंने आपसे कहा कि उन्हें थोड़ी सी स्पेस चाहिए, आ, वो थोड़ा सा अलोन टाइम स्पेंड करना चाहते हैं और आपने बहुत ग्रेसफुली इस बात को अंडरस्टैंड किया बिकॉज आप ये क्वीन ऑफ पेंटिकल्स हैं, चाहे आप मेल हो या फीमेल, बट आपने बहुत ग्रेसफुली उनकी बात को माना है, अंडरस्टैंड किया है और आपने उन्हें बिल्कुल भी फोर्स नहीं किया बात करने के लिए व्हाटएवर। और आपके पर्सन बहुत ज़्यादा आपकी इस मैच्योरिटी को एडमायर कर रहे हैं, बहुत ज़्यादा उन्हें आपसे प्यार भी है और वो आपकी रिस्पेक्ट भी बहुत ज़्यादा करते हैं क्योंकि आपने उनके डिसीजन की रिस्पेक्ट की और हमेशा उन्हें अंडरस्टैंड किया है और कभी भी उन्हें बॉदर नहीं किया, परेशान नहीं किया, उनका साथ देने की कोशिश की है। सो I feel कि it's just a matter of time कि ये इंसान बहुत जल्द आपके पास वापस आएंगे।
Um, ये आपका लॉन्ग डिस्टेंस कनेक्शन भी हो सकता है, बट जो भी है ये इंसान आपके पास वापस आ रहे हैं और इस हर्मिट मोड से बाहर आने वाले हैं। ये जो भी सैडनेस, ये जो भी पेन है, ये जो भी लॉस है जो वो इस वक्त महसूस कर रहे हैं, आई फील कि वो फाइनली इस एनर्जी से बाहर आने वाले हैं और आप लोगों का कनेक्शन प्रोग्रेस करने वाला है। आप उनके नज़दीक फैमिली हैं, वो आपको एज अ फैमिली देखते हैं और जितना आपने उन्हें नर्चर किया है वो आपसे नर्चर होना चाहते हैं। आई ऑल्सो फील के uh, आपने बहुत ज़्यादा उनके लिए किया है, हमेशा हर टाइम uh, में, यानी बुरे से बुरे वक्त में भी आपने उन्हें सपोर्ट किया है। सो, इस बात को वो बहुत ज़्यादा एडमायर करते हैं और अंडरस्टैंड करते हैं और आपके साथ उनकी अल्टीमेट हैप्पीनेस है वो ये महसूस करते हैं, क्योंकि हमारे पास द सन है और क्वीन ऑफ पेंटिकल्स है। और वो ये भी सोचते हैं कि वो आपके लिए कुछ करना चाहते हैं, आपको खुशी देना चाहते हैं, बट राइट नाउ उन्हें ऐसा महसूस हो रहा है कि जैसे वो अभी आपको खुशी नहीं दे पा रहे हैं, आ, क्योंकि इस वक्त वो ख़ुद भी बहुत ज़्यादा परेशान हैं और वो आपको भी आ, खुश नहीं कर पा रहे, इसलिए वो आपसे डिटैच्ड हैं थोड़े से, क्योंकि आ, उन्हें ऐसा महसूस हो रहा है कि जब तक वो ख़ुद से स्टेबल महसूस नहीं करेंगे, बेहतर स्टेट ऑफ माइंड में नहीं होंगे, आपसे अच्छे से कनेक्ट नहीं करेंगे, लड़ाई हो जाएगी या कुछ आपसे बुरा कह देंगे या आप हर्ट हो जाएंगे, इसलिए वो चूज़ कर रहे हैं खामोश रहना, इसलिए वो चूज़ कर रहे हैं थोड़ा सा डिटैच रहना। और जैसे ही वो थोड़ा सा बेहतर फील करेंगे वो आपके साथ दोबारा कनेक्ट करेंगे, डेफिनेटली कनेक्ट करेंगे, आ, क्योंकि यस वो आपको मिस भी बहुत ज़्यादा करते हैं और आप उनकी फैमिली हैं, आप उनके लिए बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट हैं। सो आई फील के it's just a matter of time, कुछ ही दिनों में ये इंसान आपसे दोबारा कनेक्ट करेंगे। सो ये आपकी quick energy update थी। कुछ भी आपके लिए हेल्पफुल रहा मुझे ज़रूर बताइएगा कमेंट सेक्शन में। I will see you in my next video. Till then, love you lots, bye bye.